वंदे मातरम कर्मचारी साथियों, APR के संबंध में आज कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर की तरफ से महत्वपूर्ण आदेश जारी किए गए हैं। इसका जो विषय है कि लोक सेवकों द्वारा प्रतिवर्ष APR यानी एनुअल परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट भरे जाने का प्रावधान है और प्रतिवेदन में प्रतिवेदित अधिकारी द्वारा आलोच्य अवधि में किए गए कार्य के आधार पर संबंधित प्रतिवेदक, समीक्षक, स्वीकारकर्ता अधिकारी द्वारा निर्धारित समयावधि में नियमांतर्गत टिप्पणी मूल्यांकन किया जाता है और इस संबंध में विभाग द्वारा समय समय पर आदेश भी जारी किए जाते हैं। आज का ये आदेश क्या है और किन किन के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, इसी क्रम में विभाग के लोग समस्त लोक सेवक, प्रतिवेदक, समीक्षक, स्वीकारकर्ता अधिकारी अग्रांकित समय सारणी के अनुसार shala दर्पण पोर्टल के APR मॉड्यूल में के माध्यम से सत्र 2022-23 के वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन का ऑनलाइन प्रविष्टि का कार्य अग्रांकित निर्देशों की पालना के साथ किया जाना है। अब इंपॉर्टेंट बातें क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले तो समस्त लोक सेवक जिसमें कनिष्ठ सहायक से लेकर प्रधानाचार्य संवर्ग, इसके अलावा प्रतिवेदक, समीक्षक, स्वीकारकर्ता अधिकारीगण अग्रांकित सारणी के अनुसार shala दर्पण पोर्टल के staff window के माध्यम से, अभी जो जैसे शिक्षा विभाग के जो भी कार्मिक है उनकी जो APR है वो staff window से भरी जा रही है, तो staff window के माध्यम से APR की प्रविष्टि, टिप्पणी, मूल्यांकन कार्यालय कार्यालय आजा के परिपत्र दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस, तीस सात दो हज़ार इक्कीस, सोलह सात दो हज़ार बाईस और कार्मिक विभाग के परिपत्र पाँच छः दो हज़ार आठ, तीस तीन दो हज़ार बाईस और बाईस चार दो हज़ार बाईस और समय समय पर जो भी निर्देश जारी किए गए उनके संबंध में। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्या क्या डेट है, क्या schedule रहेगा। तो प्रतिवेदन प्रस्तुत करना, टिप्पणी अंकित करना और अग्रेषित करना ये किसके द्वारा होगा, कौन कौन है, और इसके अलावा प्रेषित करने की अंतिम तिथि प्रतिवर्ष जो है वो निर्धारित की गई है। अब जैसे पहला पॉइंट है कि लोक सेवकों द्वारा वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन यानी APR प्रस्तुत करने करना, यानी लोक सेवक कब अपना APR प्रस्तुत करेंगे, तो कार्यालय में कार्यरत मंत्रालयिक कार्मिक और अधिकारियों के लिए, जो भी कार्यालय में मंत्रालय कर्मचारी है और अधिकारी है उनके लिए 30 अप्रैल 2000 हर साल जैसे अभी माना जाए तो 30 अप्रैल 2023 तक इनको अपनी जो भी APR है वो प्रस्तुत करनी है, प्रेषित करनी है। और विद्यालय में कार्यरत शैक्षिक संवर्ग के लोक सेवक जो भी टीचिंग स्टाफ है उनको 1 जुलाई से लेकर के 31 जुलाई तक करनी है। तो अब जैसे सबसे इंपॉर्टेंट बात की, जैसे आज 22 तारीख चल रही है तो 30 अप्रैल तक जो भी मंत्रालय कर्मचारी है और अधिकारी है उनको अपनी APR है वो 30 अप्रैल तक अपनी APR है वो प्रेषित करनी है, अप्लाई करनी है। और जो शैक्षिक स्टाफ है जिसमें अध्यापक, तृतीय श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और व्याख्याता वगैरह जो भी है उनके लिए 1 जुलाई से 31 जुलाई तक है वो ये डेट है। इसके अलावा प्रतिवेदित अधिकारी द्वारा प्रतिवेदक अधिकारी द्वारा प्रतिवेदन पर टिप्पणी, ग्रेडिंग अंकित करना और समीक्षक अधिकारी को प्रेषित करना। एंड उसके बाद में जो अगला स्टेप है वो एक बार जो भी कार्मिक है वो अपनी APR प्रस्तुत करेगा, उसके बाद में वो जब अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर के पास में जो आएगी या उनको एक महीने के अंदर अंदर, यानी जैसे 30 अप्रैल तक कार्य जो भी कार्मिक है वो अपनी APR भेजेंगे, 30 मई तक।
वो अपनी जो भी टिप्पणी करके उसको अग्रेषित करेंगे। और ये शैक्षिक वर्ग के जो भी कार्मिक है, लोक सेवक है, उनके मामले में इकतीस अगस्त तक ये होगा। इसके अलावा समीक्षक अधिकारी, तो उसके लिए जो समीक्षक लेवल पर जो भी है वो तीस जून तक इस पर समीक्षा करके इसको फॉरवर्ड करेंगे। और उसके बाद में जो शैक्षिक वर्ग उसके लिए तीस सितंबर तक का schedule निर्धारित किया गया। और स्वीकारकर्ता अधिकारी द्वारा प्रतिवेदन पर टिप्पणी, ग्रेडिंग अंकित करना और संबंधित कार्यालय को संधारण हेतु भिजवाना, ये सारा काम है मंत्रालय कर्मचारियों के लिए इकतीस जुलाई तक होगा। और जो अन्य जो शैक्षिक वर्ग के कर्मचारी है उनके लिए इकतीस अक्टूबर तक होगा। तो ये पूरा schedule है और लगभग हर साल का ये schedule रहेगा। तो ये महत्वपूर्ण बात थी कि अभी जैसे तीस अप्रैल तक जो भी मंत्रालय कर्मचारी कार्यालय में कार्यरत है और अधिकारी है उनके लिए तीस अप्रैल तक अपनी APR है, वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन है, वो प्रस्तुत करना जरूरी है। तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। shala दर्पण के मॉड्यूल से इसको कैसे करना है तो उसके लिए मैंने काफ़ी वीडियो APR से संबंधित पहले भी बनाए हुए हैं और अब भी जैसे मान लो कोई जरूरत पड़ेगी तो मैं एक वीडियो बहुत जल्दी इस पर बना दूंगा। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट थी कि आपको किस तरीके से जो वार्षिक कार्य मूल्यांकन रिपोर्ट है वो आपको प्रस्तुत करनी है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जो निर्देश दिए हुए हैं कि विशेष एक तो एक जिला शिक्षा अधिकारी और उससे उच्च अधिकारीगण जो भी है उनको शासकीय निर्देशों के अनुरूप अपनी APR है वो राजकाज पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन करनी है। तो जो शिक्षा लेवल जिला शिक्षा अधिकारी है उनसे ऊपर वाले जो भी है वो राजकाज से करेंगे। बाकी जो भी शिक्षा विभाग के कार्मिक है वो shala darpan पोर्टल के स्टाफ लॉगिन से उसमें APR मॉड्यूल में करेंगे। और राजकाज मॉड्यूल में group name secondary education ACR का चयन करेंगे। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो दी हुई है जो ध्यान रखने वाली है वो भी आपको बता देता हूँ कि लोक सेवक shala दर्पण के staff window के माध्यम से अपनी APR ऑनलाइन करने से पूर्व अपने से संबंधित जो भी सूचनाएं हैं जैसे नाम है, जन्म तिथि है, एम्प्लॉय आईडी है, पद स्थापन विषय है आदि को भलीभांति जांच ले और यदि इनमें कोई संशोधन अपेक्षित है तो सर्वप्रथम shala दर्पण के प्रपत्र टेन में आवश्यक संशोधन करने के बाद ही अपनी APR ऑनलाइन करें, क्योंकि अगर कुछ गलती है तो वो APR है वो आगे गलत चली जाएगी। तो सबसे पहले आप प्रपत्र टेन में संशोधन करें। प्रपत्र टेन अगर लॉक है तो आपको पहले अनलॉक करवाना पड़ेगा। सामान्य रूप से जो सीबीओ जैसे सीनियर सेकेंडरी स्कूल वगैरह है उनके जो भी कार्मिक है उनके जो प्रपत्र टेन है वो सीबीओ कार्यालय से अनलॉक होते हैं, तो वहाँ से आप संपर्क करके अपना जो भी प्रपत्र टेन है वो अनलॉक करवा सकते हैं। और दूसरा पॉइंट है कि लोक सेवकों की ये जिम्मेदारी होगी कि वह अपने मूल पद संवर्ग के अनुसार APR की अवधि और प्रतिवेदन का चयन करते हुए स्वयं के कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन के अनुक्रम में चैनल के अनुसार नियमांतर्गत जो भी संबंधित अवधि के प्रतिवेदक, समीक्षक अधिकारी और स्वीकारकर्ता अधिकारी, तीन लेवल पे जो ये आगे से आगे फॉरवर्ड होगा, तो नियत करते हुए संबंधित प्रतिवेदक अधिकारी को निर्धारित समय अवधि में अपना प्रतिवेदन है ऑनलाइन प्रेषित करें। तो ये जो भी कार्मिक है, लोक सेवक है, उनकी जिम्मेदारी रहेगी कि वो निर्धारित समय में अपना जो भी APR है वो उसको पेश कर दें। और प्रतिवेदक अधिकारी की जिम्मेदारी होगी कि वो लोक सेवक से प्राप्त ऑनलाइन रिक्वेस्ट में आवेदन का प्रकार, उसकी अवधि और उसके द्वारा नियत संबंधित अवधि के प्रतिवेदक, समीक्षक या स्वीकारकर्ता अधिकारी का नाम का सत्यापन वेरिफिकेशन निदेशालय के परिपत्र तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस और अद्यतन चैनल के अनुसार करें। और यदि आवेदन में किसी प्रकार की त्रुटि पाई जाती है तो कारण सहित लोक सेवक को पुनः लौटाई जाए, यानी उसको वापस रिजेक्ट कर दे या रिवर्ट कर दे, ताकि कार्मिक है वो उसको सही करके दोबारा उसको अप्लाई कर सके।
प्रतिवेदन सही होने की स्थिति में प्रतिवेदक अधिकारी नियत समय में अपनी टिप्पणी या मूल्यांकन के साथ में जो भी समीक्षक अधिकारी है उनको प्रसिद्ध कर लें। ये सारा जो प्रोसेस है आपको किस तरीके से काम करना है, कार्मिक लेवल पे क्या करना है और प्रतिवेदक के लेवल पे क्या करना है, उसके लिए मैंने अलग अलग वीडियो है वो बना रखे हैं, आप वो वीडियो देख सकते हैं और मैं उन वीडियो का जो भी लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। दूसरा है कि प्रतिवेदक अधिकारी ये सुनिश्चित करें कि प्रतिवेदक के भाग दो, जो भाग दो ये था जिसमें प्रपत्र टेन के संबंध में बात की गई थी, ये बिंदु संख्या एक से दो तक में की गई जो भी अभिव्यक्तियाँ और बिंदु संख्या पाँच में किए गए समग्र मूल्यांकन में एक रूपता हो और प्रतिवेदन में प्रतिकूल प्रविष्टि का इंद्राज प्रतिवेदक समीक्षक अधिकारी उस समय तक नहीं करे जब तक कि प्रतिकूल प्रविष्टि के साक्ष्य उनके पास ठोस प्रमाण नहीं हो और जिन कारणों से प्रतिकूल प्रविष्टि की जा रही है उससे सम्बन्धित दस्तावेज को मॉड्यूल के माध्यम से अनिवार्य रूप से अपलोड करें और प्रतिकूल प्रविष्टि करने का औचित्य मैं संबंधित दस्तावेज सक्षम अधिक स्तर से मांगे जाने पर उपलब्ध कराने होंगे। और यदि प्रतिवेदन पर प्रतिवेदक या समीक्षक या स्वीकारकर्ता अधिकारी द्वारा उत्कृष्ट ग्रेडिंग दी गई है तो उक्त ग्रेडिंग का आधार स्वरूप जो कारण है वो भी प्रतिवेदन में अवश्य उल्लेख करें। तो ये महत्वपूर्ण बात थी। और इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बात है कि तीन माह से कम अवधि का जो ऑनलाइन प्रतिवेदन भरने या पूर्ति करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मान लो अभी कोई कार्मिक है वो अभी जैसे मार्च तीस अप्रैल तक इसको अप्लाई करना है मंत्रालय कर्मचारियों के लिए, लेकिन किसी की तीन महीने की अगर सेवा अवधि भी नहीं हुई तो उनको अभी करने की जरूरत नहीं, कम से कम छः महीने या जो भी नियम है उसके अनुसार आपको करनी है। अध्ययन अवकाश आदेश की प्रतीक्षा या निलंबित अवधि पर उस अवधि का ऑनलाइन प्रतिवेदन नहीं भरा जाए और जो भी निर्देश दिए हुए हैं उसमें निर्देशों के अनुसार एनआरसी हेतु ऑनलाइन आवेदन करें। और जिन वर्षों की APR को ऑनलाइन करने की प्रक्रिया तय की गई है उन वर्षों की APR ऑफलाइन स्वीकार नहीं की जाएगी, यानी जहां ऑनलाइन का लिखा हुआ तो वो ऑनलाइन ही स्वीकार की जाएगी। और एक और इंपॉर्टेंट बात है कि सेवानिवृत्त होने वाले प्रतिवेदक समीक्षक अधिकारी की ये व्यक्तिगत जिम्मेदारी होगी कि उनके अधीन कार्यरत लोक सेवकों जिन्होंने संबंधित वर्ष में कम से कम तीन माह से अधिक समय तक कार्य किया हो उनके प्रतिवेदनों पर नियमांतर्गत टिप्पणी मूल्यांकन का अंकित कर संबंधित जो भी समीक्षक या स्वीकारकर्ता अधिकारी को प्रेषित करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट बातें थी APR के संबंध में। सबसे महत्वपूर्ण बात कि मंत्रालय कर्मचारियों को अपने तीस अप्रैल तक इसको ऑनलाइन जो भी अप्लाई करना है और जो शिक्षा विभाग के जो शैक्षिक कार्मिक है, टीचिंग जो स्टाफ है, उनको एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक करना है और बाकी का काम है वो जो भी schedule है उसके अनुसार करना है। तो ये इंपॉर्टेंट बात जो जानकारी थी, आशा करता हूँ ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रहेगी। इसी तरह की अपडेट के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।